हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग। स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 25 January. आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 25 January 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चंस के बारे में। वीडियो में आगे बढ़ूं इससे पहले कल का क्विकली रिवीजन कर लेंगे हम लोग। सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती के अवसर पर 23 जनवरी को पराक्रम दिवस मनाया गया। ये प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। और असम के चराईदेव मैदान को विश्व विरासत स्थल के रूप में नामित करने के लिए गवर्नमेंट ने अप्रूवल दे दिया है। पीएम मोदी जी ने अंडमान निकोबार द्वीप समूह के 21 द्वीपों का नाम बदल करके परमवीर चक्र विजेताओं के नाम पर रखने का फैसला लिया है। और वहीं नागरिक विमानन महानिदेशालय या कहें डीजीसीए का अगला प्रमुख बनाया गया विक्रम देव दत्त को। और आर कौशिक और आर श्रीधर, इन्होंने मिलकर के एक पुस्तक लिखी है कोचिंग बियॉन्ड। और राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी ने अभी हाल ही में 11 बच्चों को राष्ट्रीय प्रधानमंत्री राष्ट्रीय बाल पुरस्कार प्रदान किए हुए हैं। यहाँ पर 11 कर लीजिएगा। और वहीं इंडिया ओपन बैडमिंटन चैंपियनशिप में महिला एकल का खिताब आन से यंग ने जीता है। और मणिपुर, त्रिपुरा और मेघालय इन तीनों का राज्य स्थापना दिवस मनाया गया 21 जनवरी को। अभी हाल ही में इक्यावनवां संस्करण इसका मनाया गया। ये पूर्वोत्तर राज्य अधिनियम 1972 के तहत जोड़े गए थे। और अभी हाल ही में नेटफ्लिक्स के सह संस्थापक रीड हेस्टिंग ने कंपनी के सीईओ पद से इस्तीफा दे दिया है। हिमाचल प्रदेश ने 2025 तक अपने आप को पहला ग्रीन राज्य बनने का लक्ष्य रखा है। ये टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चंस थे कल के वीडियो से, जिनका आपने किया एक मिनट में रिवीजन। अब आज के Current Affairs. पहला, अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इंटरनेशनल डे ऑफ एजुकेशन दोस्तों सेलिब्रेट किया जाता है प्रत्येक वर्ष 24 जनवरी को। 24 जनवरी को तीन महत्वपूर्ण दिवस मनाए जाते हैं। एक तो राष्ट्रीय बालिका दिवस, इसके बारे में अभी हम लोग आगे बात करेंगे। एक अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस और एक दोस्तों होमी जहांगीर भाभा जी की पुण्यतिथि भी मनाई जाती है इस दिन। भारत के परमाणु कार्यक्रमों के जनक माने जाते थे। चलिए तो फिलहाल इंटरनेशनल एजुकेशन डे की बात करेंगे। इसकी शुरुआत 2018 को हुई। संयुक्त राष्ट्र महासभा ने इसको अप्रूवल दिया। दुनिया भर में वैश्विक शांति और सस्टेनेबल डेवलपमेंट के लिए एजुकेशन का होना बहुत जरूरी है और उसके प्रति जागरूकता फैलाने के लिए ये दिवस मनाया जाता है। अच्छा, ये तो है अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस। राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है आप मुझे कमेंट करके बताओगे। और हाँ, अगर आपको या, ये भी याद हो कि किस महापुरुष की जयंती पर मनाया जाता है तो वो भी बताइएगा जरूर। चलिए, तो ये इंपॉर्टेंट डेज हैं जनवरी मंथ के, रिवीजन करते हैं। 1 जनवरी को डीआरडीओ स्थापना दिवस मनाया गया, 4 को विश्व ब्रेल दिवस, 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस, 10 को विश्व हिंदी दिवस, 12 जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस और 15 जनवरी को भारतीय सेना दिवस, 23 जनवरी को पराक्रम दिवस, 24 जनवरी को अंतर्राष्ट्रीय शिक्षा दिवस और 24 जनवरी को ही राष्ट्रीय बालिका दिवस भी मनाया जाता है, जिसके बारे में अभी हम आगे बात करेंगे। अगला, 21वें ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव में किस फिल्म की अभिनेत्री ने सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जीता, अभिनेत्री का पुरस्कार जीता?
तो दोस्तों अभी हाल ही में 21वें ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव की घोषणा की गई और इसमें अभी हाल ही में प्रोपेडा फिल्म की जो अभिनेत्री थी इनको बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है। एक्चुअली में दो अवार्ड मिले हैं भारतीयों को, ठीक है, तो इसलिए ये दोनों अवार्ड आपको ध्यान रखना जरूरी है। बांग्लादेश में आयोजित होता है ढाका इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल, जिसे भारत में भारत अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल होता है, इसे यहाँ पर ढाका अंतर्राष्ट्रीय फिल्म फेस्टिवल होता है। तो 21वां संस्करण था, दो पुरस्कार मिले इंडिया को, दो पुरस्कार दो कैटेगरी में, एक तो मिला सर्वश्रेष्ठ पटकथा लेखन में और एक मिला सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री में। तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री या कहें बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड केतकी नारायण को मिला प्रपेडा के लिए, और अपराजितों में अपराजितों के लिए सर्वश्रेष्ठ पटकथा लेखन का अवार्ड मिला है। वहीं बेस्ट एक्टर चुने गए इक्केई वातानाबे, ये जापान के थे, और बेस्ट फिल्म चुनी गई बी मदर, ये ईरान की फिल्म थी, ईरान की फिल्म थी, ठीक। बेस्ट डायरेक्टर चुने गए कैथरीन वोल। क्लियर है ना? तो दो श्रेणी में भारतीय फिल्मों को मिला है, ये बात आप याद रखेंगे। अगला, अमेरिकन इंडिया फाउंडेशन या कहें AIF ने किस राज्य में भारत के पहले STEM इनोवेशन सेंटर का उद्घाटन किया? तो दोस्तों अभी हाल ही में अमेरिकन इंडियन फाउंडेशन ने तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में, कहां पर? तमिलनाडु की राजधानी चेन्नई में भारत का पहला STEM इनोवेशन सेंटर का उद्घाटन किया है। आर्टिकल देख पाओगे, American Indian Foundation inaugurate first STEM innovation and learning centre in Chennai. Chennai पड़ता है तमिलनाडु में। STEM का मतलब होता है science, technology, engineering and math. तो इसके तहत क्या होगा, इन सब्जेक्ट्स में इनोवेशन और लर्निंग को बढ़ावा दिया जाएगा। इसका उद्घाटन वनविल मंदिरम योजना के तहत किया गया तमिलनाडु सरकार के द्वारा। तो छात्रों को robotics, artificial intelligence, space technology, STEM incubation, इन सब के बारे में और ज़्यादा एडवांस एजुकेशन प्रोवाइड किया जाएगा। क्लियर? अब आया है तमिलनाडु। तमिलनाडु को देखोगे आप मैप में तो यहाँ पर है सबसे दक्षिण में तमिलनाडु। चेन्नई इसकी कैपिटल है। एम के स्टालिन डीएमके पार्टी से यहाँ के सीएम है। यहाँ के गवर्नर है आर एन रवि। झीलों में अगर बात करें तो पुलिकट झील यहाँ पर है, बहुत ज्यादा पूछी जाती है। नेशनल पार्क में गुइंडी नेशनल पार्क, अन्नामलाई, मधुमलाई ये हैं। दर्रों में पालक्कड़ दर्रा है। लोक नृत्य में भरतनाट्यम, करगट्टम, ओलियट्टम है। अच्छा, अभी यहाँ पर महोत्सव पोंगल मनाया गया था और पोंगल के अवसर पर क्या होता है, जल्लीकट्टू। जल्लीकट्टू याद रखना, जल्लीकट्टू बहुत पूछा जाता है। एम के स्टालिन ने अभी कुछ दिन पहले अपनी आत्मकथा लॉन्च की थी, उंगलिल ओरुवन, उंगलिल ओरुवन, ठीक है ना, ओरुवन, ये आप याद रखेंगे, उंगलिल ओरुवन की आत्मकथा है। इसके अलावा तमिलनाडु के बारे में मैंने आपको बताया था, जानवरों से रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन इसके राज्य से आए हुए हैं। जैसे भारत का पहला सिलेंडर लोरिस अभ्यारण्य इसने शुरू किया, भारत का पहला डुगोंग नेशनल पार्क इसने शुरू किया, हाथियों पर आडिट ढांचा लॉन्च करने वाला ये पहला राज्य है। अच्छा, इसने अभी बच्चों के लिए नाश्ता योजना शुरू की थी, मुख्यमंत्री नाश्ता योजना, ये क्वेश्चन पूछा भी गया था अभी। यहाँ पर जिलों की संख्या बात करें तो अड़तीस है, विधानसभा में दो सौ चौंतीस सीटें, लोकसभा में उनतालीस और राज्यसभा में अट्ठारह है।
राजकीय पशु है नीलगिरी तहर, राजकीय पक्षी है पन्ना कबूतर और राजकीय पुष्प है बचनाग या ग्लोरी लिली। अच्छा, तहर के लिए भी इसने संरक्षण क्षेत्र घोषित किया है, ठीक है। आगे देखते हैं, सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार 2023 किसने जीता? तो दोस्तों इसको जीता है लुंगलेई फायर स्टेशन मिजोरम ने और उड़ीसा राज्य प्रबंधन संस्थान ने। इन दोनों को ये अवार्ड इस बार के लिए मिला है। सुभाष चंद्र बोस आपदा प्रबंधन पुरस्कार दोस्तों प्रत्येक वर्ष पराक्रम दिवस के अवसर पर या कहें कि सुभाष चंद्र बोस जी की जयंती पर 23 जनवरी को अनाउंस किया जाता है। तो लुंगलेई फायर स्टेशन जो मिजोरम का है इसको और उड़ीसा राज्य प्रबंधन संस्थान को इस बार के लिए दिया गया है ये, ठीक है, आपदा प्रबंधन पुरस्कार। आपदा मतलब क्या होता है? डिजास्टर, ठीक है। डिजास्टर मैनेजमेंट को लेकर के ये अवार्ड दिया जाता है कि कौन सा राज्य या फिर कौन सी संस्था बढ़िया तरीके से डिजास्टर को मैनेज की हुई है पिछले साल, ठीक है। तो इसमें इक्यावन लाख रुपए नगद दिए जाते हैं, एक सर्टिफिकेट दिया जाता है। ये तो किसी ऑर्गेनाइजेशन को दिया जाता है, अगर किसी इंडिविजुअल को दिया जाएगा तो उसको पांच लाख रुपए ही दिए जाएंगे और एक सर्टिफिकेट दिए जाएंगे, केंद्र सरकार के द्वारा ये दिया जाता है। अगला, किस केंद्रीय मंत्री ने डॉक्टर अश्विन फर्नांडिस द्वारा लिखी गई पुस्तक इंडियाज नॉलेज सुप्रीमेसी का विमोचन किया? तो डॉक्टर अश्विन फर्नांडिस ने अभी हाल ही में इंडियाज नॉलेज सुप्रीमेसी पुस्तक लिखा है। इसको अभी धर्मेंद्र प्रधान जो कि भारतीय शिक्षा मंत्री हैं, इन्होंने इसका विमोचन किया। देखो मैंने आपको कई बार बताया है, विमोचन मतलब समझो कि लॉन्चिंग करी गई है, ठीक है ना, किसी चीज को रिलीज किया गया है, रिलीज कह सकते हैं इसको, रिलीज किया गया है। और लेखक अलग होता है, लेखक मतलब होता है राइटर, जिसने उस पुस्तक को पुस्तक को लिखा हुआ है। तो इस पुस्तक को रिलीज किया है धर्मेंद्र प्रधान ने, लेकिन इसको लिखा किसने है? डॉक्टर अश्विन फर्नांडिस ने इसे लिखा है। क्लियर है? अच्छा, ये है पूरा नाम पुस्तक का, India's knowledge supremacy the new dawn, इसको आप याद रखेंगे। पिछले दिनों के जो बुक्स आए हैं उनका रिवीजन कर लेंगे। कोचिंग बियॉन्ड आर कौशिक और आर श्रीधर ने मिलकर लिखा। Come let's run Krishnamachari Srikkanth ने लिखा। Irrfan Khan a life in movie ये सुब्रा गुप्ता ने लिखा। स्पेयर ये जे आर मोहरिंगर ने लिखा। जादूनामा पुस्तक अरविंद मंडोले ने लिखा। अनजान साक्षी प्रोफेसर अब्दुल गफ्फार ने लिखा। रोलर कोस्टर ये तमाल बंदोपाध्याय की पुस्तक है और अंबेडकर ए लाइफ ये शशि थरूर की पुस्तक है। वहीं रिवोल्यूशनरीज लिखा संजीव सान्याल ने। बहुत इंपॉर्टेंट है, इस पेज को रोज रोज मैं इसलिए दिखाता हूँ जिससे आपके माइंड में बस ऐसे देखते देखते ही सब याद हो जाए। आपको इसे रटना नहीं है, बस डेली का डेली जैसे आए एक बार आपको रीडिंग लगा लेना है या फिर आपको हमारी जो आवाज़ है इसको सुन लेना है बस, ठीक है, आपको आराम से तैयार हो जाएगा। चलिए तो करंट अफेयर का इसी तर्ज पर हम लोग रिवीजन कर लेते हैं। रोजाना हम लोग 10-10 क्वेश्चन करते आ रहे हैं और आज ये स्थिति है कि आज हम लोग 180 क्वेश्चन पर पहुंच गए हैं।
थोड़ा थोड़ा दवा रोज आयुर्वेदिक डोज के रूप में आपको दिया जा रहा है और आपकी इम्यूनिटी मजबूत की जा रही है। तो दो तरीके से, एक तो करंट अफेयर पिछले साल का रिवीजन कराया जाता है और एक एंड में जो अभी सीजीएल का एग्जाम हुआ था उसका प्रीवियस ईयर का सेट सॉल्व कराया जाता है। तो इसलिए मैं कहता हूं आप रेगुलरिटी बनाकर रखो, आपका कहीं से भी बाहर से क्वेश्चन नहीं आएगा, ठीक है। सारा का सारा क्वेश्चन कर ले जाओगे आप, किसी भी एग्जाम में क्यों ना बैठने जा रहे हो। India international sea food show, इसकी मेजबानी पश्चिम बंगाल करेगा। दुनिया के सबसे ऊंचे चिनाब रेलवे ब्रिज को के गोल्डन ज्वाइंट का उद्घाटन जम्मू कश्मीर में किया गया। हाल ही में जारी I F F M award 2022 में बेस्ट एक्टर का अवार्ड रणवीर सिंह ने जीता है। अगस्त 2022 में नेट ग्रिड का सीईओ किसे नियुक्त किया गया? पीयूष गोयल जी को नियुक्त किया गया। ये केंद्रीय मंत्री वाले पीयूष गोयल नहीं है। एशिया का सबसे पुराना फुटबॉल टूर्नामेंट डूरंड कप 2022, इसका आयोजन कहाँ किया जाएगा? ये कोलकाता में किया गया, ठीक है, डूरंड कप। और इस बार जीता किसने था? देखो पिछली बार जीता था गोवा एफसी ने, इस बार जीता है बेंगलुरु एफसी ने, ठीक है ना। तो बेंगलुरु एफसी इस बार का विजेता है और इससे पहले की बार का विजेता गोवा एफसी था, ठीक है। दोनों ने पहले पहली बार ही जीता हुआ है। अगला, किस बैंक ने उत्सव जमा नामक एक अद्वितीय सावधि जमा कार्यक्रम शुरू किया? एसबीआई ने शुरू किया। और किस राज्य ने अपने तीसरे हवाई अड्डे का नाम डोनी पोलो हवाई अड्डा रखा? ये अरुणाचल प्रदेश ने लिखा है, रखा है डोनी पोलो हवाई अड्डा। ये इंपॉर्टेंट है, ये पूछा भी गया था अभी एग्जाम में। इप्सोस इंडिया के सर्वेक्षण के अनुसार भारत में सबसे ज्यादा भरोसेमंद संस्थान रक्षा बल है। दूसरा सबसे ज्यादा भरोसा लोग किस पर करते हैं? आरबीआई पर करते हैं। तीसरा सबसे ज्यादा भरोसा लोग भारत के प्राइम मिनिस्टर पर करते हैं और चौथा सुप्रीम कोर्ट पर करते हैं। भारतीय अमेरिकी उमा पेमो राजू का निधन हो गया, ये पत्रकारिता से संबंधित थे। इसके अलावा ऑपरेशन यात्री सुरक्षा, इसको शुरू किया आरपीएफ ने। आरपीएफ ने ऐसे बहुत सारे अभियान शुरू किए हुए थे। क्लियर। अब अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। किस राज्य का अस्का थाना क्षेत्र देश का नंबर वन पुलिस थाना बना या पुलिस स्टेशन बना? तो दोस्तों अस्का जो पुलिस स्टेशन है ये है उड़ीसा में, उड़ीसा के गंजम जिले का है ये गंजम जिला। गंजम जिला आपको याद आ रहा होगा ना, एक और काम के लिए ये ज्यादा मशहूर हुआ था। ये दोस्तों भारत का पहला बाल विवाह मुक्त जिला था, बाल विवाह विवाह मुक्त जिला था भारत का पहला, ठीक है, हंड्रेड परसेंट। तो हंड्रेड परसेंट बाल विवाह मुक्त वाला जिला पहला गंजम जिला था उड़ीसा का। और उसी जिले का थाना, उस एक थाना है अस्का थाना, उसको अभी देश का नंबर वन थाना चुना गया है या पुलिस स्टेशन चुना गया है कंट्री में। अमित शाह जी जो कि गृह मंत्री हैं, इन्होंने अभी हाल ही में अवार्ड दिया हुआ है। तो इसमें टॉप थ्री में अगर बात करें तो अस्का थाना टॉप पर है, दूसरा भी उसी गंजम जिले का है गंगापुर पुलिस स्टेशन, और तीसरा बनबासा है जो कि चंपावत जिले का उत्तराखंड का है। अभी राष्ट्रीय कृषि विज्ञान परिषद नई दिल्ली में डीजीपी आईजी सम्मेलन हुआ और उसी में ये पुरस्कार दिया गया अमित शाह जी के द्वारा। क्लियर। अगला, आईसीसी ने 2022 के सर्वश्रेष्ठ पुरुष और महिला टी ट्वेंटी टीम में कितने भारतीय खिलाड़ियों को शामिल किया? तो पुरुष और महिला टीमों की अभी लिस्ट जारी हुई है आईसीसी की 2022 की सर्वश्रेष्ठ, ठीक है। प्रत्येक वर्ष आईसीसी के द्वारा जारी किया जाता है एक लिस्ट, एक रैंकिंग, एक टीम जारी की जाती है जिसमें बताते हैं कि 2022 में इस टीम के खिलाड़ियों ने, मतलब ओवरऑल सभी देशों के टीम के को मिला करके बनाया जाता है कि ये जो है ये परफेक्ट तरीके से खेले हैं अपनी अपनी जगह पर। तो ऐसे में दोनों टीमों को अगर मिला दिया जाए ना तो टोटल सात भारतीयों को जगह मिली है, जिसमें से तीन तो हैं पुरुष खिलाड़ियों में, तीन पुरुष टीम में जगह पाए हुए हैं भारतीय पुरुष खिलाड़ी, और चार महिला टीम जो है महिलाओं में जगह पाए हुए हैं। टोटल सात पाए हुए हैं जगह। यहाँ पर आप देख पाओगे विराट कोहली हैं, एस के वाई यानी कि सूर्य कुमार यादव और हार्दिक पांड्या, ये तो हैं पुरुष वाले में तीन। इसके अलावा महिलाओं में अगर बात करें तो स्मृति मंधाना है, ऋचा है, दीप्ति शर्मा है, रेणुका है, ये चार जो है ये महिलाओं में शामिल है। यहाँ पर भी आप पूरी पूरी टीम देख पाओगे। इसमें कैप्टन और विकेट कीपर चुना गया है जॉस बटलर को, इंग्लैंड के हैं, ठीक है। और मोहम्मद रिजवान जो है ये दूसरे स्थान पर, उसके बाद फिर विराट कोहली, सूर्य कुमार यादव, ये वगैरह। हम लोग यहाँ इंडिया की अगर बात करेंगे तो देखो ये एक टिक लगा लो, ये एक टिक लगा लो, एक ये टिक लगा लो, तीन है इंडिया के। और महिलाओं में अगर बात करें तो महिलाओं में भारतीय महिला, ये देखिए बेथ मूनी है, स्मृति मंधाना, सोफिया डिवाइन है, इनको सोफिया डिवाइन को कैप्टन चुना गया है। वो कैप्टन भी आपसे पूछा जा सकता है तो कैप्टन आप याद रखेंगे। सोफिया डिवाइन इसमें, जॉस बटलर इसमें कैप्टन, ठीक है। इसके अलावा निदा दार है, दीप्ति शर्मा है, ये भारतीय हैं। इसके अलावा ऋचा घोष भी भारतीय हैं, विकेट कीपर इनको चुना गया है। इसके अलावा रेणुका सिंह जो है ये हैं, तो चार भारतीय हैं। क्लियर है ना। आगे, भारत में पहली बार यूथ ट्वेंटी शिखर सम्मेलन का आयोजन किस राज्य में किया जाएगा? तो यूथ ट्वेंटी शिखर सम्मेलन पहली बार हो रहा है भारत में और ये होगा दोस्तों असम में, असम के गुवाहाटी में होगा। कहां पर? गुवाहाटी असम में ये आयोजित किया जाएगा। अभी कुछ दिन पहले ही अगर आपको याद हो तो मैंने बताया था जो केंद्रीय युवा और खेल मामलों के मंत्रालय के मंत्री हैं अनुराग ठाकुर जी, उन्होंने नई दिल्ली में वाई ट्वेंटी के वाई ट्वेंटी के लोगो और वेबसाइट और पोर्टल वगैरह को लॉन्च किया था। तो अभी देखो अनाउंस हो गया है कि पहली बार बैठक इसकी होगी गुवाहाटी में। कब होगी? 6 फरवरी से 8 फरवरी के बीच में होगी। और इसमें इसमें युवाओं को लेकर के पहली बार यूथ को लेकर के एक सम्मेलन होने जा रहा है इतना बड़े लेवल पर। तो इसमें फिलहाल पांच विषयों को चुना गया है, इस पर चर्चा परिचर्चा वगैरह होगी, जैसे जलवायु परिवर्तन, आपदा जोखिम में कमी, शांति निर्माण और सुलह, लोकतंत्र और स्वास्थ्य, भलाई और खेल में युवा, ठीक है, इस पर केंद्रित होगी।
आगे बढ़ते हैं। वैसे भारत आपको बता दें जी ट्वेंटी की इस बार मेजबानी कर रहा है, इसीलिए ये चीजें हो रही हैं। देखो भारत जी ट्वेंटी की मेजबानी कर ही रहा है, साथ ही साथ इस बार भारत एससीओ समिट की भी मेजबानी करेगा। ठीक है, तो दो बड़ी समिट जो है इसकी मेजबानी भारत कर रहा है इस बार। बहुत बड़ी बात है ये अपने आप में कि एक ही वर्ष में ये दो बड़ी समिट का आयोजन होस्ट कोई एक कंट्री कर रहा हो। देखना है कितना ज्यादा ये सक्सेस होता है। अगला है, हाल ही में किस राज्य के मोनपा जनजाति द्वारा तोरग्या उत्सव मनाया गया? ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, very very most important question. ये अरुणाचल प्रदेश में मनाया गया है दोस्तों। अरुणाचल प्रदेश में मोनपा जनजाति द्वारा मनाया गया है। ये जनजाति का नाम पूछा जाएगा। देखो इस क्वेश्चन से कई टाइप से क्वेश्चन बन सकते हैं, मैं अभी आपको पूरा बताऊंगा। मोनपा जनजाति द्वारा ये मनाया जाता है, एक तो यही क्वेश्चन हो गया। तोरग्या महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? अरुणाचल प्रदेश में, दूसरा ये क्वेश्चन हो गया। इसके अलावा इस महोत्सव को जब ये सेलिब्रेट करते हैं ना, मोनपा ट्राइब जो होते हैं, मोनपा जनजाति वाले, तो वो उसमें चाम नृत्य करते हैं। कौन सा नृत्य करते हैं? चाम नृत्य। तो चाम नृत्य ये इसका एक मुख्य आकर्षण का केंद्र होता है, इसको आप याद रखें। यहाँ पर लामाओं के द्वारा योद्धा अरपू के रूप में ये सेलिब्रेट किया जाता है। तो 20 से 22 जनवरी 2023 को अभी तीन दिवसीय ये आयोजित किया गया। कहां पर? तवांग मठ में। लो एक क्वेश्चन यहां से भी बन सकता है आपसे, किस मठ में आयोजित किया जाता है? तवांग मठ में। ठीक है, तो ये त्योहार ग्यारहवें चंद्रमा के अट्ठाईसवें दिन शुरू होता है। चाम नृत्य याद रखना आप। आगे बढ़ते हैं। प्रत्येक वर्ष 24 जनवरी को भारत में राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। इसे दिवस का संबंध किस प्रसिद्ध महिला से है? तो दोस्तों राष्ट्रीय बालिका दिवस ना ये इंदिरा गांधी जी से संबंधित है। इंदिरा गांधी जी भारत की पहली और इकलौती लेडी प्राइम मिनिस्टर हैं और जब इन्होंने शपथ ग्रहण की थी प्राइम मिनिस्टर के रूप में पहली बार, यानी कि 24 जनवरी 1966 को, तो ये 1966 को देखो 1966 को जब ये बनी थी पहली महिला प्रधानमंत्री और इकलौती आज तक रही हैं महिला प्रधानमंत्री के रूप में, तो उसी दिवस को लेकर के 2008 से मनाया जाना शुरू हुआ राष्ट्रीय बालिका दिवस। ठीक है, तो राष्ट्रीय बालिका दिवस यानी कि नेशनल गर्ल चाइल्ड डे कब से मनाया जाता है? 2008 से मनाया जाता है, ये भी आप याद रखेंगे। ठीक है ना, यहाँ पर आप सारी डिटेल्स देख लेंगे। तो लड़कियों को अपने अधिकारियों के प्रति जागरूक बनाना, लड़कियों को जो गर्ल चाइल्ड है उनको जागरूक करना, उनको सशक्त बनाना, ये इस दिवस का उद्देश्य होता है। आगे, भारतीय वायुसेना के एक वरिष्ठ अधिकारी हरजीत सिंह अरोड़ा जी का निधन हो गया। ये किस पद पर से रिटायर हुए थे? तो दोस्तों Harjeet Singh Arora ji Indian air force के उप प्रमुख के पद से रिटायर हुए थे। ये vice chief of the air force रह चुके हैं एयर मार्शल हरजीत सिंह अरोड़ा। इनका अभी इकसठ वर्ष की उम्र में इलाज के दौरान निधन हो गया। इनका इलाज चल रहा था एक्चुअली में दिल्ली में, दिल्ली में army research and referral hospital में इनका इलाज चल रहा था, वहीं पर इनका निधन हो गया।
इनके पास दोस्तों जब ये नियुक्त हुए थे ना, जब इनकी ज्वाइनिंग हुई थी तो एक फाइटर पायलट के रूप में हुई थी और फाइटर पायलट के रूप में इनके पास बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस था। 2600 से घंटे से ज़्यादा का उड़ान भरने का इनके पास रिकॉर्ड था मिग 29 और मिग 21 में। मतलब आप देखो मिग 21 तो मतलब इतना खतरनाक होता है, इतने ज़्यादा इससे क्रैशेस भी हुए हैं, लेकिन उसको भी ये सक्सेसफुली उड़ाया करते थे और 2600 से घंटे से ज़्यादा का इनके पास अनुभव था। आगे चल करके ये ये उप प्रमुख बने भारतीय वायुसेना के। उनतालीस सालों तक टोटल इन्होंने सेवा दी। 30 जून 2021 को रिटायर हुए थे। पुरस्कार और सम्मान में बात करें तो इनको अति विशिष्ट सेवा पदक 2011 में और 2020 में परम विशिष्ट सेवा पदक से सम्मानित किया गया था। तो इनका अभी निधन हो गया है। क्लियर है? अब 2022 के सीजीएल एग्जाम का करेंगे रिवीजन, जैसा कि रोजाना हम लोग करते आ रहे हैं। आगे बढ़ेंगे। एआईबीए मुक्केबाजी जूनियर लड़कों और लड़कियों की प्रतियोगिताओं के मुकाबलों में प्रत्येक राउंड में कितने मिनट का अंतर होना चाहिए? तो देखिए यहाँ पर दो मिनट है, यहाँ प्रत्येक मिनट का अंतर लिखना है। ठीक, 10 अप्रैल 2022 तक प्राप्त जानकारी के अनुसार निम्न में से कौन छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री के रूप में कार्यरत हैं? तो देखिए भूपेश बघेल जी हैं। ये किस पार्टी से हैं? इंडियन नेशनल कांग्रेस पार्टी से हैं। कौन सा बॉलीवुड कोरियोग्राफर 2003, 2007, 2009 में तीन बार राष्ट्रीय पुरस्कार विजेता रहा और उन्होंने संजय लीला भंसाली की फिल्म देवदास सहित कई हिंदी फिल्मों में काम किया है? तो सरोज खान जो हैं कोरियोग्राफर हैं, बहुत ही फेमस, इनको तीन बार के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार चुना दिया गया है। 1906 में ऑल इंडिया मुस्लिम लीग की स्थापना कहां पर की गई थी? ढाका में की गई थी। यही आगे चल करके पाकिस्तान की डिमांड किया था। जड़त्व के बारे में सही कथन पहचानना था। द्रव्यमान जितना अधिक होगा जड़त्व उतना ही अधिक होता है। कोशिका चक्र के बारे में कौन सा कथन सही है? तो देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन देखना होगा, ठीक है, ऑप्शन के अकॉर्डिंग वहां पर बताना था जो भी चीजें होती है, जब कथन सत्य कथन असत्य पूछा जाए। तो देखो एम चरण में कोशिका रूप कोशिका रूप से बड़ी हो जाती है और कोशिकांगों की प्रकृति बनाती है। अब ये बाकी के ऑप्शन अगर देखेंगे तभी आप पता लग पाएगा आपको। किस शहर ने अंतर्राष्ट्रीय सैन्य खेल परिषद द्वारा आयोजित 2009-19 के सैन्य विश्व खेलों की मेजबानी की? वुहान चाइना ने की थी। बैक्टीरियल फ्लैगेलम के तीन भाग कौन कौन से हैं? फिलामेंट, हुक और बेसल बॉडी। भारत के उपराष्ट्रपति को कितने वर्षों की अवधि के लिए चुना जाता है? पांच वर्षों के लिए। नए उपराष्ट्रपति कौन है? जगदीप धनखड़। CaOCl2 यौगिक का प्रचलितम नाम ब्लीचिंग पाउडर है। अब ये तो थी आपके लिए करंट अफेयर। अच्छा, एक बहुत ही जरूरी सूचना, रिपब्लिक डे ऑफर शुरू हो गया है आप सबके लिए। इस बार का रिपब्लिक डे ऑफर जो है आप लोग के लिए बहुत बड़ी छूट लेकर के आया हुआ है। आप किसी भी कोर्स को अब अगर आप परचेज करने जाते हो आज 25 और 26 को, 25 और 26 को कोई भी कोर्स या कोई भी ई बुक लेने जाते हो तो उस पर बहुत ही बड़ा ह्यूज डिस्काउंट आपको मिल जाता है। तो आप जाओ, अलग अलग कोर्सेज पर अलग अलग डिस्काउंट है। MJT App पर ओपन करो और जाओ देखो कौन कौन सा ऑफर आज के लिए आपके लिए अवेलेबल है। ठीक है, MJT App जरूर आप ओपन कीजिए, वहां पर जाइए, वहीं पर कूपन कोड वगैरह सब आपको लिखा हुआ मिलेगा।
और भी अगर कोई डाउट है, कोई भी इशू है, कोई और जानकारी चाहिए तो आप इस नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। ठीक है, ऑफर आज और कल के लिए है, तो आप आज और कल में ही इसका उद्घाटन, फायदा उठा सकते हैं। व्हाट्सएप आपको करना है बहत्तर पैंतीस तिरानवे चौरानवे सड़सठ पर। चलिए, तो कल मैंने आपसे पूछा था किस नदी का उद्गम स्थान त्र्यंबकेश्वर है, तो गोदावरी। किस योजना के तहत सीवर और सेप्टिक टैंक की सफाई की गई? नमस्ते योजना के तहत। आज आपको क्या बताना है, सैटेलाइट फोन यूज करने वाला भारत का पहला नेशनल पार्क कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसके अलावा यूनेस्को के विश्व धरोहर स्थल में शामिल होने वाला भारत का उनतालीसवां स्थल कौन सा है, ये भी आप बताइएगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद यहाँ तक वीडियो देखने के लिए। इसकी क्विज, पीडीएफ वगैरह सब आपको मिलेगी MJT App पर, और कोर्सेज और ई बुक्स आप यहाँ पर जा करके ले सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया, सब जगह आपको कूपन कोड मिल जाएगा, आप उनसे यूज कर पाएंगे कूपन कोड का भी। अगर कोई डाउट है तो इसी व्हाट्सएप आइकन को क्लिक कीजिएगा, पहुंचेंगे आप हमारे पास। ठीक है, बाकी चीजें आप यहाँ से प्राप्त कर लोगे। मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।